नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। हिंदुस्तानी जुबान में खासकर छत्तीसगढ़ी, हिंदी जिनको मैं जानता हूँ और अंग्रेज़ी जिसको मैं थोड़ा बहुत जानता हूँ, इनमें सब में महिलाओं के लिए बड़ी ही अपमानजनक भाषा रहती है। कहावत, मुहावरे, बोलचाल की भाषा, जिन शब्दों का इस्तेमाल होता है महिलाओं को बखान करने के लिए, बड़े अपमानजनक रहते हैं। खासकर कहावत, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, इनको अगर देखें तो उनको बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। लगता है कि अभी अभी तक साहित्य में भाषा के दूसरे इस्तेमाल में जगह-जगह इनका इस्तेमाल हो रहा है। इनमें किसी तरह की लैंगिक समानता की बात नहीं है। महिला को इंसान की तरह भी नहीं माना जाता है। किसी महिला के अकेले होने से लेकर उसके विधवा हो जाने तक तरह-तरह की नौबत में उसको तरह-तरह से कोसने के रास्ते निकाले गए हैं भाषा में। भाषा जितनी क्रूर, जितनी बेइंसाफ है, जितनी गैर बराबरी की है, उसको देखकर हैरानी होती है कि आखिर वो कौन लोग थे जिन्होंने भाषा ऐसी गढ़ी है। अब सोशल मीडिया की मेहरबानी से ये होता है कि भाषा की बेइंसाफ़ी जो लोग सोशल मीडिया पर लिखते हैं उन पर तुरंत ही कुछ लोग टूट पड़ते हैं। मैंने खुद ने फेसबुक पे बहुत से अपने दोस्त खोए हैं, क्योंकि उनके पेज पर लिखी गई बातों में जब लैंगिक समानता नहीं दिखी, कोई लैंगिक बेइंसाफ़ी की बात दिखी, महिलाओं के लिए अपमानजनक बात दिखी, तो मैंने वहाँ तुरंत विरोध किया। उस विरोध का विरोध करने वाले बहुत से पुरुष मौजूद रहते हैं। लगता है कि उनकी समझ ही नहीं है कि महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिया जाना चाहिए, या फिर ऐसा लगता है कि उनकी समझ है लेकिन वो देना नहीं चाहते हैं। ऐसे माहौल में जब सोशल मीडिया पर बहुत पढ़े लिखे लोग, भाषा के विद्वान लोग, हिंदी भाषा के विद्वान, वो जब महिलाओं के खिलाफ अपमानजनक भाषा में अपमानजनक बातें लिखते हैं, अपमानजनक सोच उजागर करते हैं, तो लगता है कि कम पढ़े लिखे लोग, जिनकी राजनीतिक चेतना कम है, जिनको महिलाओं को बराबरी का हक देने की समझ कम है, उनकी भाषा कैसी होगी? उस भाषा से अच्छी होने की, एक इंसाफ की जुबान होने की उम्मीद कैसे की जा सकती है? ऐसे माहौल में अभी 8 मार्च को जब अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस था तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डी.वाई.चन्द्रचूड़ ने ये बात कही थी कि महिलाओं के बारे में अदालत में बहुत से अपमानजनक शब्द इस्तेमाल होते हैं और वो एक नई शब्दावली लेकर आ रहे हैं जिनमें ऐसे बेइंसाफ शब्दों को हटाया जाएगा और उनकी जगह कौन से बेहतर शब्दों का इस्तेमाल करना है ये सुझाया जाएगा। ऐसी एक लिस्ट, फेहरिस्त उन्होंने कल जारी की है। उसको देखा मैंने तो वो बिल्कुल नाकाफ़ी है, बिल्कुल अपर्याप्त है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का पूरा कामकाज महज अंग्रेजी में होता है, तो इसलिए हिंदी भाषा की बेइंसाफ़ी से सुप्रीम कोर्ट का शायद कोई लेना देना नहीं दिख रहा है। वहाँ कोई बहस हिंदी में नहीं होती है, कोई कागज़ हिंदी में दाखिल नहीं होता है। तो हिंदी भाषा की बेइंसाफ़ी को सुप्रीम कोर्ट से कोई राहत मिलते नहीं दिख रही है। लेकिन जिन अंग्रेजी शब्दों के बेहतर विकल्प चीफ जस्टिस की तरफ से जारी इस फहरिस्त में सुझाए गए हैं, मैं उनकी चर्चा करना चाहता हूँ। ये शब्द अंग्रेजी के हैं, मैं उनको अंग्रेजी में बतलाने के बजाय उनका तर्जुमा हिंदी में करके उनके बेहतर शब्द बता रहा हूँ। इस अनुवाद में थोड़ा सा अर्थ कहीं खो भी सकता है, लेकिन आप मोटे-मोटे तौर पर सुप्रीम कोर्ट की भावना और उसकी कोशिश समझ सकते हैं। इसके बाद ये उम्मीद कर सकते हैं कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने अपने कामकाज की भाषा अंग्रेजी में तो ये बेइंसाफ़ी दूर कर दी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जिम्मे तो पूरे देश की बेइंसाफ़ी दूर करना है, तो उसे हिंदी भाषा की भी बेइंसाफ़ी को दूर करने के लिए कुछ करना चाहिए। चूँकि इस भाषा को इस्तेमाल करने वाले मेरे जैसे लोग नाकाफ़ी हैं, हो सकता है मुझसे भी कभी-कभी कोई लैंगिक असमानता की बात आ जाती हो मेरी भाषा में भी, तो कहीं ना कहीं हिंदी भाषा में अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं करता है तो राजनीतिक चेतना संपन्न, सामाजिक जिम्मेदार सरोकार वाले लोग मिलकर एक ऐसी शब्दावली गढ़ सकते हैं जो बतलाए कि हिंदी में महिला के लिए अपमानजनक कौन-कौन से शब्द हैं जिनका कि सुप्रीम कोर्ट ने इस लिस्ट में जिक्र नहीं किया है, उनको कैसे सुधारा जा सकता है।
मैंने पिछले दिनों, आपको ध्यान होगा, एक भाषा शास्त्री डॉक्टर चित्तरंजन कर को एक इंटरव्यू किया था। उसमें ये बात शुरू ही हुई थी भाषा की बेइंसाफ़ी की, पूरी नहीं हो पाई थी बात वो। हम कोशिश करेंगे कि ऐसी एक अधिक लंबी लिस्ट लेकर, कहावत और मुहावरे लेकर उनके साथ बैठें और उनसे पूछें कि ये बेइंसाफ़ी शुरू कैसे हुई थी, अब इसको दूर करने के लिए क्या किया जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल आज मैं जिस मकसद से यहाँ पर हूँ, पहले उस बात को पूरा कर लें। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस चंद्रचूड़ ने जो एक लिस्ट जारी की है अंग्रेजी शब्दों की कि ये अपमानजनक है महिला के लिए, इनका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, इनकी जगह बेहतर शब्दों का इस्तेमाल होना चाहिए, उस लिस्ट को मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। उसको मैं हिंदी में ही बताता हूँ क्योंकि हिंदी से हिंदी का फ़र्क आपको जल्दी समझ में आएगा। अब उन्होंने कहा है वर्किंग वीमेन, कामकाजी महिला की जगह महिला शब्द लिखा जाए, क्योंकि आमतौर पे हम आप सब कामकाजी महिला उसको कहते हैं जो घर के बाहर काम करती है। घर के भीतर काम करने वाली महिला को कोई कामकाजी नहीं कहते। तो यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत है, घर के भीतर जो महिला काम करती है वो भी कामकाजी है, वो बराबरी की कामकाजी है, उसकी उत्पादकता उतनी ही है। इसलिए केवल बाहर काम करने वाली महिला को कामकाजी महिला कह देना तो उसका मतलब है कि ये बेकाम महिला है जो घर बैठी हुई है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो चीफ जस्टिस ने सुझाया है कि कामकाजी महिला की जगह महिला शब्द का इस्तेमाल करें, ये पर्याप्त है। कामकाजी महिला का अपमान नहीं है, लेकिन घरेलू महिला के सम्मान को बढ़ाने के लिए, बराबरी पे लाने के लिए उन्होंने ये सुझाया है। एक और शब्द सुझाया है जिसको महिला के लिए गाली देने में तमाम लोग इस्तेमाल करते हैं, तमाम लोग इस्तेमाल करते हैं, नेता तो अपने भाषणों में तक इस्तेमाल कर लेते हैं इसका। ये शब्द है रखैल। रखैल से मोटे तौर पर हिंदी की परंपरागत जुबान में मतलब ये निकलता है, एक महिला से एक पुरुष का संबंध है जिसमें शायद पुरुष से ये उम्मीद की जाती है कि महिला का खर्च उठाता होगा, ऐसी एक परंपरागत मतलब उसका चले आ रहा है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने सुझाया है कि रखैल की जगह लिखा जाए कि एक ऐसी महिला जिसके किसी पुरुष के विवाहेतर प्रेम या सेक्स संबंध हों।
एक महिला जिसके पुरुष से विवाहेतर एक्स्ट्रा मैरिटल लव रिलेशनशिप हो या फिजिकल रिलेशनशिप हो, दोनों ही हो, लेकिन रखैल नहीं कहा जाएगा। कीप कहा जाता था सुप्रीम कोर्ट में, वकील फैसलों में जज कीप लिखते थे किसी महिला को। She was his keep, वह उसकी रखैल थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये जुबान नहीं चलेगी, कोई महिला रखैल नहीं है। कोई महिला ऐसी हो सकती है जिसके किसी पुरुष से शादी से परे के, शादीशुदा नहीं है दोनों, लेकिन उनके प्रेम संबंध हो सकते हैं, उनके देह संबंध हो सकते हैं, तो आप उसको लिख दीजिए शादी से परे के प्रेम या देह संबंध, ऐसा लिखिए, उसके लिए रखैल नहीं लिखना है। सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा दिलचस्प फ़र्क सुझाया है, और सुझाया नहीं है, ये एक किस्म से आदेश सरीखा है अदालती कामकाज की भाषा में। हम और आप चाहें तो हम भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने आप को सुधार सकते हैं, हम दोनों ही, कैमरे के दोनों तरफ के लोग। अच्छी पत्नी, वफादार पत्नी, अनुशासित पत्नी, ये शब्द इस्तेमाल होते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में, दोनों में, अदालत में भी बाहर भी। वो बहुत अच्छी पत्नी है, वो बड़ी अनुशासित पत्नी है, बड़ी डिसिप्लिन्ड है, वो वो बड़ी फेथफुल है, लॉयल है, वफादार पत्नी है, ऐसा इस्तेमाल होता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इसकी जगह एक शब्द काफ़ी है, पत्नी। पत्नी को और डिस्क्राइब करने की ज़रूरत नहीं है कि कौन वफादार है। जब किसी को वफादार कहा जाएगा तो बाकी की वफा के ऊपर एक उंगली उठती है। तो अदालत ने ये कहा कि ये शब्द शब्दों की ज़रूरत नहीं है, वफादार, अच्छी, अनुशासित, ये सब की ज़रूरत, आज्ञाकारी, इसकी ज़रूरत नहीं है। पत्नी यानी पत्नी है, क्योंकि किसी पति के बारे में ऐसा इस्तेमाल नहीं होता है। वो एक अच्छा पति है, वफादार पति है, अनुशासित पति है, ये इन सब विशेषणों का बोझ महिला के सिर पर ही रहता है, इसलिए अदालत ने ये सुधार किया है। जबरिया बलात्कार की जगह बलात्कार। अब देखिए, पुरुष जो हैं आमतौर पे निन्यानवे दशमलव नौ नौ फीसदी बलात्कार या उससे भी ज़्यादा पुरुष ही करते हैं, और पुरुष अपने किए हुए बलात्कार में भी एक संदेह का लाभ पाने के लिए एक बलात्कार को वो जबरिया बलात्कार कहते हैं, जैसे कि मानो बिना ज़बरदस्ती के भी कोई बलात्कार हो सकता हो।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कुछ नहीं, कोई जबरिया बलात्कार नहीं होता, हर बलात्कार जबरिया ही होता है। जबरिया एक जबरिया लिखने की ज़रूरत नहीं है, बलात्कार एक शब्द काफ़ी है, उसके साथ कोई जबरिया लिखने की ज़रूरत नहीं है, हर बलात्कार जबरिया ही होता है। हिंदुस्तान में भारतीय महिला, पश्चिमी महिला, ये बहुत इस्तेमाल होता है। आपको ध्यान होगा हमने संसद की कुछ बहसों का जिक्र किया था, जिसमें शरद यादव जैसे बहुत ही वरिष्ठ गंभीर सांसद ने परकटी महिला शब्द का इस्तेमाल किया था। जो ओबीसी की घरेलू ग्रामीण महिलाएं हैं, उनकी तुलना शहरी महिलाओं से करते हुए उन्होंने शहरी महिलाओं को परकटी महिला कह दिया था। परकटी होता है जिस महिला के बाल थोड़े छोटे कटे हुए उनको परकटी कह दिया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये भारतीय महिला, पश्चिमी महिला, ये सब नहीं, महिला पर्याप्त है। वो भारतीय है, वो पश्चिमी है, भारतीय पोशाक में है, पश्चिमी पोशाक में है, वो महिला है। आपको और ज़्यादा उसकी व्याख्या करने की ज़रूरत नहीं है। ये कहा कि शादी की उम्र लिखा जाता है, she had attained age of marriage, ऐसे लिखा जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शादी की उम्र लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये लिखने की ज़रूरत है शादी की कानूनी उम्र। शादी की उम्र तो बाल विवाह भी हो सकती है कई लोगों के लिए। हिंदुस्तान में आज भी बहुत सारी शादियां बाल विवाह हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा शादी की उम्र कुछ नहीं होता, शादी की कानूनी उम्र सब कुछ होता है। तो जब आपको जिक्र करना है ये जिक्र कीजिए, शादी की कानूनी उम्र ऐसा बोलिए। ये कहा। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भड़काऊ और उत्तेजक कपड़े, जब किसी महिला को बदचलन साबित करना होता है, जब किसी महिला के चाल चलन के खिलाफ, तौर तरीके के खिलाफ ऐसा साबित करना होता है कि उसके उकसावे भड़कावे से उसके साथ बलात्कार हुआ, तो आमतौर पे ऐसी भाषा वकील इस्तेमाल करते हैं और कई बार जज भी इस्तेमाल करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी कहा कोई कपड़े भड़काऊ और उत्तेजक लिखने की ज़रूरत नहीं है, महिला की अपनी पसंद है, वो जैसे चाहे कपड़े पहने। क्या बुर्का पहनने वाली, घूंघट डालने वाली महिला से बलात्कार नहीं होते? क्या छोटी-छोटी बच्चियां जो रहती हैं, जो बहुत मासूम कपड़े पहने रहती हैं, उनसे बलात्कार नहीं होते हैं? तो क्या है भड़काऊ और उत्तेजक कपड़े? महिला के कपड़े महिला के कपड़े हैं। आप भड़क रहे हो, आप उत्तेजित हो रहे हो, आप अपने आप को संभालो, महिला के कपड़ों पे टिप्पणी मत करो।
सुप्रीम कोर्ट ने इतनी व्याख्या नहीं की है, मैं कर रहा हूँ व्याख्या। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक शब्द सुझाया है, कपड़े, बस महिला के कपड़े। अब वकील साहब को भी मज़ा नहीं आएगा लिखने में जब तक वो उत्तेजक और भड़काऊ न लिख सकें, और जज को भी फैसला देते समय इसको फैसले का एक आधार बनाने में मज़ा नहीं आएगा कि महिला बहुत उत्तेजक और भड़काऊ कपड़े पहनी हुई थी, देर रात अकेली थी, बाहर से निकल रही थी, शराब पी हुई थी। जैसे कि ये तमाम खूबियाँ मर्दों में जायज़ हैं, औरतों में नाजायज़ हैं। तो शायद ऐसी ही नौबतों का सोच के चीफ जस्टिस ने ये कहा, कोई भड़काऊ और उत्तेजक कपड़े लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप कपड़े लिखिए, लिखना है तो बहुत हो गया। अफेयर एक बड़ा कॉमन शब्द है, अफेयर कैसा? अरे उसका उस लड़की से अफेयर है, उस लड़की का तो तीन लड़कों से अफेयर था, उसकी शादी हो गई है फिर भी उसका अफेयर चल रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई अफेयर शब्द की ज़रूरत नहीं है, आप उसके बारे में लिखिए शादी से परे का रिश्ता, अफेयर, शादी से परे का रिश्ता, ये लिखना काफ़ी है। कोई अफेयर वफेयर जैसा कोई अपमानजनक शब्द नहीं लिखना है। प्रॉस्टिट्यूट जो शब्द लोगों को बहुत पसंद है, हमारे हिंदुस्तान के इसी मोदी सरकार के एक, एक मंत्री थे, केंद्रीय मंत्री जनरल वी के सिंह, उन्होंने मीडिया के लिए एक शब्द उछाला था, प्रॉस्टिट्यूट, जो वेश्या का रहता है, वेश्या के लिए जो इस्तेमाल होता है, ऐसा उन्होंने मीडिया के लिए उछाला था शब्द प्रेस्टिट्यूट्स, यानी ये मीडिया के नाम पर ये वेश्यावृत्ति कर रहे हैं, ये पत्रकार वेश्या हैं, ये वेश्या पत्रकार हैं, ये पत्रकार वेश्या हैं, ये वेश्यावृत्ति कर रहे हैं, ये पत्रकारिता नहीं कर रहे हैं, ये वेश्याकारिता कर रहे हैं। इस किस्म की एक तस्वीर बनाने की कोशिश की थी बहुत से नेताओं ने की। ये भाजपा के बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर जो ट्रोल आर्मी कही जाती है, वो प्रेस्टिट्यूट प्रेस्टिट्यूट प्रेस्टिट्यूट, जो पत्रकार उनको नापसंद है उसके बारे में प्रेस्टिट्यूट प्रेस्टिट्यूट, ये प्रॉस्टिट्यूट से निकाल के बनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई महिला प्रॉस्टिट्यूट नहीं है, महिला सेक्स वर्कर है, सेक्स को उसने अपना पेशा बनाया है, वो पेशा कर रही है, अपनी देह को बेच रही है, इसमें कोई जुर्म नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अरसा पहले प्रॉस्टिट्यूशन उस वक्त जिस तक जिसको कहते थे उसको जुर्म के दायरे से बाहर निकाल दिया है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने और खुलासा कर दिया कि कोई महिला प्रॉस्टिट्यूट नहीं है, वो सेक्स वर्कर है।
सेक्स उसका काम है, वो कामगार है, वर्कर है, ये साफ कर दिया है। इसी तरीके से अनवेड मदर या बिन ब्याही माँ, कुंवारी माँ, ऐसे बहुत सारा होता था। अरे वो तो अनवेड मदर है, शादी हुई नहीं, बच्चा हो गया, अनवेड मदर है। इक-, इक्का दुक्का महिलाएं हिम्मत करती थी समाज के सामने खुल के आने की। मुझको ध्यान है चर्चित महिलाओं में नीना गुप्ता पहली थी, जिन्होंने वेस्ट इंडीज़ के या कहीं के क्रिकेट प्लेयर के साथ जिनकी बेटी हुई बिना शादी के, और उन्होंने खुल के कहा कि हाँ ये मेरी बेटी है, ये उसका पिता है, खुल के कहा था उन्होंने। बहुत कम थी महिलाएं, समाज बड़ी बुरी नज़रों से देखता था, इनको गिरी हुई महिलाएं मानता था। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया, कोई महिला अनवेड मदर या बिन ब्याही माँ नहीं लिखी जाएगी, वो माँ लिखी जाएगी। माँ माँ है, वो शादी के बाद माँ बनती है तो ठीक है, शादी के पहले माँ बनती है तो ठीक है, वो माँ है। उसकी सबसे बड़ी खूबी, सबसे चर्चित बात उसका माँ होना है। ये सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया। बास्टर्ड, हरामजादा, हरामजादी, ये शब्द बड़ा इस्तेमाल होता है हमारे यहाँ। किसी को गाली बकनी रहती है उसको हरामजादा कह देते हैं। आपको ध्यान होगा कुछ अरसा पहले कुछ धार्मिक लोगों ने एक गाली उछाली थी कि ये रामजादा है और ये हरामजादे हैं, रामजादा और हरामजादा, इस किस्म की एक गाली उछाली थी। लोगों को गाली देने के लिए, जो राम को नहीं मानते हैं उनके लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया गया था, ये रामजादा, ये हरामजादा। हराम का मतलब जो प्रचलन में चले आ रहा है बास्टर्ड शब्द का, अंग्रेजी में, हिंदी में, हरामजादा, उर्दू में, इन सब में उसका मतलब यह है शादी से बाहर, आउट ऑफ वेडलॉक, शादी से बाहर जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसको हरामजादा या हरामजादी कह दिया जाता था। उस बच्चे की क्या गलती है? जिस बच्चे की कोई भूमिका उसके धरती पे आने में नहीं है। एक आदमी और एक औरत, एक लड़का और एक लड़की, इन्होंने मिलके उसको जन्म दिया है, तो उसको क्यों गाली देना, उसको क्यों कहना कि तुम हरामजादा हो, तुम बास्टर्ड हो, तुम अवैध संतान हो। संतान कहाँ से अवैध होने लगी? उसका कोई जुर्म है कि एक माँ और एक बाप से वो पैदा हुई है संतान, उसका जुर्म है क्या कोई कि आप उसको गाली बकते हैं? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई बास्टर्ड नहीं है, कोई हरामजादा, हरामजादी, अवैध संतान कुछ नहीं है। संतान संतान है, वो बच्चा बच्चा है।
ऐसा बच्चा जिसके माता पिता ने शादी नहीं की है, लेकिन ये गाली नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा शादी से परे की संतान, लेकिन वो गाली नहीं है, तो उसके लिए हरामजादा, बास्टर्ड सबको बाहर कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, दरवाज़ा दिखा दिया। ईव टीजिंग, आपको ध्यान होगा एडम एंड ईव, आदम और हव्वा, जब स्वर्ग की कहानी चलती है और ईश्वर की कहानी चलती है बाइबल वगैरह में, तो वहाँ पर ये आदम और हव्वा की कहानी आती है, एडम एंड ईव। तो महिलाओं के लिए ईव शब्द इस्तेमाल होता है, पुरुषों के लिए आदम, आदमी, एडम ये इस्तेमाल होता है। तो लड़कियों से जो छेड़खानी की जाती है उसको ईव टीजिंग कहा जाता है। जैसे कि ईव को, हव्वा को गुदगुदाया जा रहा हो, उससे मजा किया जा रहा हो, मजाक किया जा रहा हो, शरारत की जा रही हो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये ईव टीजिंग कोई शब्द नहीं है। ईव टीजिंग की जगह स्ट्रीट सेक्सुअल हरासमेंट, सड़क पर यौन शोषण, सड़क पर यौन छेड़छाड़, ये साफ साफ कहा सुप्रीम कोर्ट ने। इसी तरीके से हाउसवाइफ, अब हाउसवाइफ शब्द कोई मुझसे पूछता है आपकी माँ क्या करती थी, तो मैं कहता हूँ वो घरेलू महिला थी। मेरी माँ कुछ नहीं करती है, वो घरेलू महिला है। मैं भी एक समय ये जवाब देता था। मतलब ये है कि लोगों की समझ में भी ये नहीं आता है कि घरेलू महिला का काम कोई काम होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई हाउसवाइफ नहीं है, होम मेकर है वो। वो घर का निर्माण करती है, परिवार का निर्माण करती है, पारिवारिक जीवन का निर्माण करती है, वो होम मेकर है। वो ऐसा नहीं कि वो घर में बैठे वो वो पटा तोड़ रही है, कुर्सी तोड़ रही है घर में बैठ के, घर में बैठ के मुफ्त का खा रही है। वो घर को बना रही है, परिवार को बना रही है, गढ़ रही है, इसलिए वो होम मेकर है। हाउसवाइफ कुछ नहीं। हाउसवाइफ क्या है? हाउस में रहने वाली वाइफ, वो रहती नहीं है, वो बनाती है, निर्माण करती है पूरे परिवार का, तो उसको होम मेकर कहा जाए, ये कहा है सुप्रीम कोर्ट ने। इसी तरीके से जिन महिलाओं के चाल चलन पे टिप्पणी करनी रहती है कि इनका चाल चलन खराब है, उसके बारे में अंग्रेजी का एक शब्द इस्तेमाल होता है slut, S L U T, slut. Slut का मतलब होता है ये लूज कैरेक्टर की, ये बदचलन औरत है ऐसा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा किसी महिला के बारे में स्लट शब्द का इस्तेमाल नहीं होगा। कोई महिला बदचलन नहीं है, महिला महिला है, महिला का जिक्र महिला की तरह करो, कोई स्लट नहीं है, कोई लूज कैरेक्टर की नहीं है, कोई इजी वर्चू की नहीं है, ये सब लिखा है सुप्रीम कोर्ट ने।
ऐसी एक लंबी लिस्ट है। इसके अलावा भी बहुत सारे शब्द हैं, उसको आप पढ़ भी सकते हैं अखबारों में। हमारे अखबार की वेबसाइट में भी हम पूरी लिस्ट छापने जा रहे हैं, उसको देखिएगा। अंग्रेज़ी के पन्ने भी हम देंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने एकदम से सही क्या कहा है, अंग्रेजी के एक शब्द के बजाय दूसरा शब्द क्या सुझाया है। और चूंकि सुप्रीम कोर्ट के लिए कहा गया है, अदालती कामकाज के लिए कहा गया है, तो ऐसा माना जाना चाहिए कि ये देश के प्रचलन के लिए भी यही भाषा सुप्रीम कोर्ट ने सुझाई है। अब मैं थोड़ा सा इस पे आना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की हिंदी जुबान, जो कि मैं लंबे समय से इस्तेमाल करते आ रहा हूँ अपने बचपन से, उसी हिंदी का मैं कमाता खाता हूँ। उस हिंदी जुबान में महिलाओं के लिए किस कदर हिंसा, किस कदर बेइंसाफ़ी भरी हुई है। मैं कबीर का एक दोहा, तुलसीदास का एक दोहा, एक एक दोहे वगैरह को गिनाना नहीं चाहता। इन्होंने सैकड़ों बरस पहले जो लिखा है उस वक्त की उनकी समझ उतनी रही होगी, उस वक्त महिलाओं को बराबरी का दर्जा देने की सोच नहीं रही होगी। लेकिन अभी आज जो प्रचलन में है, जो लोकोक्तियाँ आज भी लिखी जाती हैं, जो लोग आज की अपनी हिंदी में भाषा में लिखते हैं, और जिन लोकोक्तियों को वो 25-50 साल पहले लिखी हुई कहानियों में, उपन्यास में, निबंध में पढ़ते हैं और उनको अटपटा नहीं लगता है, उनका कोई विरोध नहीं कर रहे हैं। दूसरी तरफ मैं आपको दिलचस्प बताऊं कि अगाथा क्रिस्ती, जो कि पश्चिमी दुनिया की एक बड़ी मशहूर लेखिका रही हैं, उनके लिखे हुए बहुत दसियों लाख की संख्या में उनके लिखे हुए उपन्यास, कहानियाँ ये बिके हैं, काल्पनिक। उनके लिखे हुए में जहाँ-जहाँ नस्ली भेदभाव की बातें थीं, उन बातों को अभी हटाया जा रहा है। उनके लिखे हुए के जो नए संस्करण आ रहे हैं उनमें हटाया जा रहा है। मुझको पता लगा है कि हिंदुस्तान में भी तुलसीदास की कुछ एक व्याख्या जो है उसको कुछ प्रकाशकों ने अभी हटाया है। यह अच्छी बात है, भाषा को उबरना चाहिए बेइंसाफ़ी से। मैं थोड़ा सा आपको एक नमूना दिखाने के लिए एक किताब लेके आया हूँ जो हम अपने ऑफिस में बहुत इस्तेमाल करते हैं। ये है वृहद हिंदी लोकोक्ति कोश, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी, नूर नबी अब्बासी और डॉक्टर किरण बाला, इन तीन लोगों की एडिट की हुई है। ये बहुत मोटी है किताब, आप देख सकते हैं। इसमें लोकोक्तियाँ हिंदुस्तान के अलग-अलग इलाकों में, हिंदी से अलग बोलियों में जो लोकोक्तियाँ हैं वो, इनका सबका बहुत बड़ा संग्रह है ये। मैं ये नहीं कहता है कि ये भोलानाथ तिवारी ने कोई बेइंसाफ़ी की है, ये मैं नहीं कहता। उन्होंने तो एक कलेक्शन किया है कि प्रचलन में क्या-क्या है। तो जो प्रचलन में है उसको अगर खोल के देखें, महिला से जुड़े हुए जितने शब्द होते हैं, कहीं आप विधवा शब्द को निकाल के देख लीजिए, कहीं आप उसके बारे में अगर उसकी संतान नहीं है तो बांझ शब्द निकाल के देख लीजिए, कहीं आप उसके लिए आम तौर पे इस्तेमाल होने वाली गाली रांड शब्द निकाल के देख लीजिए। आपको दर्जनों और सैकड़ों कहावतें मिलेंगी जो इन शब्दों के साथ प्रचलन में हैं, इन शब्दों के साथ प्रचलन में हैं। मैं उतनी गंदगी, उतनी बेइंसाफ़ी आपको परोसना नहीं चाहता, लेकिन मैं पहला ही शब्द बता रहा हूँ। 977 पेज नंबर पे यहाँ से शुरू हो रहा है रांड शब्द का जिक्र। महिला के लिए सबसे अपमानजनक शब्दों में से एक शब्द है रांड शब्द। 975 से ये शुरू हो रहा है। जो पहली लोकोक्ति है इसमें वो ये है, रांड और खांड का यौवन रात को होता है। विधवा स्त्री और मिठाई की जवानी रात को आती है। ये चरित्र भ्रष्ट विधवा के बारे में व्यंग में कहा जाता है। रांड और खांड रो जोवन रात रो, ये अलग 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 लोक भाषाओं में है। ये इस तरह से भरा हुआ है, ये लोकोक्ति भरी हुई है, इस तरह से ये संग्रह भरा हुआ है पूरा का पूरा। मैं अपनी जिम्मेदारी मानते हुए सोशल मीडिया में जितना पढ़ पाता हूँ वहाँ पे मैं अन्याय का विरोध करता हूँ। महिलाओं के प्रति गैर बराबरी की बात रहती है, अपमान की बात रहती है, मैं उसका विरोध करता हूँ। बहुत सी महिलाएं भी नहीं समझ पाती कि इसमें नाजायज़ क्या है, फिर मुझको समझाना पड़ता है कि इसमें नाजायज़ है, इसमें आपको पुरुष के भीतर मान लिया गया है। दस आदमी आए थे, इसको महिला मान लेती है कि छह पुरुष थे, चार महिलाएं थी, तो ठीक तो कहा है कि दस आदमी आए थे, आदमी में तो हम शामिल हैं, ऐसा महिलाएं मान लेती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो बहस छेड़ी है नई, जो नया मुद्दा उठाया है, इसको लेकर एक जागरूकता की ज़रूरत है। इसीलिए मैंने आपके सामने इतने खुलासे से ये चर्चा की है। देखते हैं हम और आप अपनी जुबान को कितना सुधार सकते हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट से भी उम्मीद करता हूं कि वो केवल अंग्रेज़ी पढ़ने लिखने वालों की अदालत नहीं है। देश के अधिकतर छोटे कोर्ट तो हिंदी में या क्षेत्रीय भाषाओं में काम करते हैं। सुप्रीम कोर्ट को इसका अनुवाद भी जारी करना चाहिए, बल्कि क्षेत्रीय भाषाओं में हिंदी में जो अलग शब्दावली है इस लिस्ट से, उसमें रांड शब्द नहीं लिखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट की लिस्ट में, लेकिन हिंदी में बहुत प्रचलित है। इसलिए उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट को काम करना चाहिए। केंद्र सरकार काम करे ना करे मैं नहीं जानता, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को तो काम करना चाहिए। हमको आपको भी काम करना चाहिए। हमको और आपको भी अपने अपने सोशल मीडिया पेज पर ऐसी लिस्ट पोस्ट करना चाहिए कि कौन से शब्द अपमानजनक हैं, इनके क्या विकल्प हो सकते हैं। चलिए देखते हैं, हम और आप ही शुरू करेंगे तो ये बात कितनी आगे बढ़ती है। देखते हैं, मैं फिर किसी खबर को लेकर आपके बीच रहूँगा। आपको हमारी ये बात अच्छी लगी होगी तो सब्सक्रिप्शन नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, टिप्पणी कीजिएगा नीचे, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो आप हेलमेट लगा कर रखिए, कार में चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखिए। उसके बिना किसी हादसे में जान बचना बड़ा मुश्किल रहता है। हम चाहते हैं कि हम बरस दर बरस आपके सामने रहें। फिर मिलते हैं।